असलाओं के दोस्तों इंडिय से किरिमी में आपको विलकुम करते हैं एट्थ किलास की सिंटेक्स बुक बोर्ट जामशोरों से तो सीरीज चल लही थी तो बायो टेकनलाजी के बारे में थोड़ा साथ जानते हैं किता है कि प्रिवेस चेप्टर यह स्टेडी इन डिटेल्स हा नुक्रिस के से एक होता है उसमें इंफरमेशन पैक्ट कैसे होती है कोड़ कैसे होते हैं वगरा वगरा साइंटिस स्टेडी ब्रीफी डियने डियने बिकाज लाइफ ग्रोफ इन यूनिक फीचर आप एन और इन ऑर्गनिसम डिपेंट साने से डियने को पढ़ा था क्योंक और इन और इन बिकाज़ ग्रोफ और इन एक क्योंकि लिविंग इस्टेडर फार हमें बिंग कहता है कि साइंसदारों ने क्या किया कि कोश्चे की लिबाट्री में मुखतलिफ टेक्निक्स इस्तिमाल किये जिस तरह डियने एक जानदार का जो हो उसकी क्वालिटीज की ब्रांच है जो डील करती है माइक्रो ऑर्गनिजम्स के साथ ठीक है उसके अलावा इनिमल सेल प्लांट सेल आर देयर कंपोनेंट्स तो प्रोड्यूस उसफुल प्रोड़क्ट पार हुमन इसका बायो टेक्नलाजी कहता है कि जानदारों के सेल को हो या दरक्तों के प्ला आगे चलते हैं सबसे पहले हमारा एसन में थाप्य के भाइर टेक्नलाजी तो यह है बायो क्या है उसकी बात अब समझते हैं तो the word bio technology is derived from two words, bio and technology. ठीख है, bio technology दो बोड से बनी है, bio और technology, bio means life, bio means जिंदगी, and technology means scientific method to create new product and solutions. केता है कि life technology के सिवराद अंब को बता है निए, वो तरीके जिसे ले वो साइफ्सी तरीके जिसकी वज़ाए से नए पैदावार नए चीज़ें बना हिरा सकें. बायो टेकनाजी जहाँ है वो हैं जानदारों को जानदारों को जानदारों को और उसके कंपोनेंट पर काम कर रही है ताके एक ऐसा काम करके कुछ काम की चीज़ें बनाई जा सकें इनसान उन्हें बड़े अरसे से कोशिश कर रहे हैं ताके जो खाने का जो है वो शार्टेज खतम हो सके उसके लिए उन्हें बहुत सदियों पहले से कोशिच को कर रहे हैं इन पास्ट वाज यूज़ तो मेक अलकोल और चीज भाई माइक्रो और इससे पहले क्या कहते थे जैसे के शराब और उसके अलावा पनीर जो है वो बनाते थे माइक्रो और माइक्रो ओर्गेजम्म के थुरू ठीक है तो डू सिलेक्टिव ब्रीडिंग ताके वो सिलेक्टिव ब्रीडिंग कर सके एप्षाइब डिए प्रोसेज होता है जिससे नए अ ऑइर्ग नियू और ग्रेजम में इंद्रिजारवल करेक्टरिस्टिक अफ लाइ जिससे क्या करते हैं कि नया आर्गिनिजम बनाएं जिसकी डिजायरबल जो डिजायरबल करेक्टर्स कम चाहते हैं जो हम चीजें चाहते हैं वही बने उस हिसाब से उस जानदार को बनाया जा सके जैसे कि जमीन में जो हम फसल होगाते हैं और उसके अलावा इंटी बायोटिक from microorganism उसके अलावा anti-biotic जो है वो हम microorganism के तुरू बनाते हैं यह सारी चीजे सिलेक्टिव ब्रेडिंगे तुरू होती है Nowadays modern techniques have allowed to use to manipulate genetic material of living organism to develop a wide range of new products and improve their nutritional values of food products कि तक आजकल के जमाने में जो techniques methods तरीके इस्तमाल हो रहे हैं वो क्या कर रहे हैं कि जो genetic material होता है किसी भी जानदार का उसमें उसमें जो हो changing लाते हैं उसको manipulate करते हैं और उसको बेतर बनाकर बड़े पेमाने पे नई products बनाते हैं ताके खाने का जो मसला है वो health हो सके ठीक है उसके अलावा क्या किता है कि बायो टेक्नलाजी इस नाओ प्लेइंग अवेरी important role in diagnosis of infection as well as genetic disease उसके अलावा बायो टेक्नलाजी बहुत important करदार अदा कर रहे हैं बीमारियों और infection या genetic जो बीमारिया होती हैं उन से लड़ने में उन उन को बैतर बनाने में जो है वा काम कर रही है to understand bio technology let us first explore how the genetic material जो गजीर बनो के लिए कैसे DNA replicates जो तो उसके कह रहा है कि अगर हमने बायो टेक्नलाजी को समझना है तो सबसे पहले हम genetic material यानि के DNA कैसे रिप्लीक होता है वो समझते हैं तो उमीद है आपको यहां तक समझ में आ गया होगा कि बायो टेक्नलाजी क्या है अगर आप आगे समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो में हम यह समझें के DNA replication क्या होता है असलम अलेक्ट